के पेपर को हल करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि जो पेपर होने वाला है आपका पूर्णांक उसका रहेगा सत्तर नंबर का रहेगा और जो समय मिलेगा आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। इसमें सामाजिक विज्ञान में जो मानचित्र के सवाल पूछते हैं और मानचित्र के आप सभी को पता है कि दस नंबर का सवाल पूछा जाएगा। इसमें आप सभी को मानचित्र वाले सवाल भी कराने वाले हैं और पेपर में जिस प्रकार के प्रश्न आएंगे सभी प्रश्न को आपको हल कराएंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, जिससे आप एक भी प्रश्न आपसे मिस्टेक न हो सके। देखिए फ्रेंड्स, आपको जब पेपर मिलेगा तो इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। आप सभी निर्देश के बारे में पहले से जान रहे होंगे। सीधे आपको हम प्रश्न हल कराते हैं। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, आपका पहले खंड क स्टार्ट होता है, जिसमें आपको टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहेगा, ये आप सभी को पता है। ठीक है, देखिए यहाँ पे पहला नंबर का जो सवाल है इसका आपको आंसर बताने वाले हैं। पहले इस प्रश्न को आप ध्यान से पढ़ा कीजिए कि यंग इटली सोसाइटी का संस्थापक कौन था। ठीक है, ऑप्शन को जब ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। देखिए ऑप्शन पढ़िए, गैरीबाल्डी, बिस्मार्क, कावूर या मेजनी। ठीक है, देखिए यंग इटली सोसाइटी के जो संस्थापक थे मेजनी साहब थे, तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दूसरा प्रश्न देखते हैं क्या है कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नेपोलियन। ठीक है, नेपोलियन का संबंध किस देश से था? तो ऑप्शन है जर्मनी से था, इटली से, फ्रांस से या इंग्लैंड से। तो नेपोलियन के बारे में आप सभी को कुछ पढ़ रहे होंगे तो आप सभी को पता हो गया होगा कि नेपोलियन का संबंध किससे था, तो फ्रांस से था, था। ठीक है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तीसरा नंबर सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए। ठीक है, महात्मा गांधी से संबंधित जरूर बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछा जाता है। देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि करो या मरो का नारा किसका था। ठीक है, तो महात्मा गांधी जी ने कौन से नारे दिए, उन्होंने कौन से आंदोलन चलाए, ये सभी प्रश्न आप जरूर याद कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए ऑप्शन है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था, भगत सिंह ने, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह या महात्मा गांधी। तो आप सभी को पता है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था, तो महात्मा गांधी जी ने दिया था। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए एक नंबर का सभी प्रत्येक प्रश्न बहुविकल्पी जो आएंगे पेपर में एक एक नंबर का आने वाला है। चौथा नंबर का देखिए कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया, तो ऑप्शन उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ तीस या उन्नीस सौ पैंतीस। फ्रेंड्स इसके साथ में आप सभी को पता होना चाहिए कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था, तो महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। ये कब चलाया गया था, तो आप सभी को पता होगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में चलाया गया था। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में चलाया गया था। इसके साथ में आप याद रखिएगा उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बीस में महात्मा गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन चलाया गया था। ठीक है, तो दो प्रश्न यहाँ से आप क्लियर कर लीजिएगा।
पांचवा नंबर का सवाल देखिए, उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था? ठीक है, आर्थिक जो महामंदी आया था, पहले तो यही याद रखिए कि आर्थिक महामंदी कब आया था, तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आर्थिक महामंदी आया था। प्रश्न बहुत पूछता है कि आर्थिक महामंदी कब आया था, तो उन्नीस सौ उनतीस में। अब देखिए उन्नीस सौ उनतीस में जो आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था, यहाँ पे कारण पूछा है। ऑप्शन है कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पादन, ठीक है, अगला है अत्यधिक निवेश, अगला है कि बैंकों का निजीकरण, उद्योगों की संख्या में वृद्धि। तो उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण जो देखा गया था वह था कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पादन। तो इसका सही जवाब का वाला ऑप्शन क्या था, सही है। देखिए अगला नंबर क्या है, छठवां नंबर का, कि प्रांतीय प्रशासन का संचालन कौन करता है? ठीक है, प्रांतीय जो प्रशासन होता है उसका संचालन कौन करता है? ऑप्शन है प्रधानमंत्री करेंगे, मुख्यमंत्री, राज्यपाल या जिला अधिकारी। ठीक है, देखिए यहाँ प्रांतीय मतलब होता है जिला। ठीक है, जिला का प्रशासन संचालन कौन करता है, तो जिला अधिकारी करता है, तो इसका घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए सातवां नंबर का, निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार नहीं है, जैसे काली है, पीली, लेटराइट या सीमेंट। तो आप सभी को पता है कि जैसे काली मिट्टी बार बार बोलते हैं तो काली मिट्टी होगा, पीली मिट्टी भी होता है, लेटराइट मिट्टी भी होता है, लेकिन सीमेंट जो होता है किसी प्रकार की मिट्टी नहीं होता है। तो इसमें नहीं पूछा है ना कि एक प्रकार की मिट्टी का प्रकार नहीं है, तो मिट्टी का प्रकार कौन नहीं है, सीमेंट नहीं है, तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला आठवां नंबर का सवाल देखिए, कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? ठीक है, जो कपास होता है उसकी खेती करना है तो उसके लिए कौन सी मृदा उपयुक्त होगा, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, पीली मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, तो कपास की खेती के लिए काली मिट्टी, कौन सी मिट्टी उपयोग करेंगे, काली। यहाँ क से याद रख सकते हैं काली। ठीक है, कपास, क से कपास और क से काली मिट्टी। ठीक है, इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। ठीक है, सभी प्रश्न को आप ध्यान से देखिएगा और सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है कि सलाल बांध। अब देखिए बांध से संबंधित जितने भी प्रश्न बनते हैं उसको याद रख लीजिए, जैसे सलाल बांध हुआ, टिहरी बांध हुआ, रिहंद बांध हुआ, ये सभी बांध जरूर याद कर लीजिएगा जितने बांध बताए हैं। अब देखिए आप पूछा कि सलाल बांध किस नदी पर बना है, ऑप्शन है महानदी पर, चिनाब पर, इसके अलावा सतलुज नदी पर, और इसके अलावा याद रखिएगा कि जो कृष्णा नदी पर, ठीक है, कृष्णा नदी पर। तो सलाल बांध जो बना है आपको किस पे बना है, तो चिनाब नदी पर बना है, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला सवाल क्या है आपका, प्रोजेक्ट टाइगर ना, कि प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष प्रारंभ हुआ था। यहाँ पे ऑप्शन है उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, उन्नीस सौ पचहत्तर में, उन्नीस सौ अस्सी में या उन्नीस सौ नवासी में। देखिए प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर बहुत इंपॉर्टेंट है सवाल। प्रोजेक्ट टाइगर जो आपका प्रारंभ हुआ था कब हुआ था फ्रेंड्स, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में। याद कब रखना आपको कि उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया था। ठीक है, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किसे औसत आय भी कहा जाता है? ऑप्शन है कुल आय को औसत आय कहेंगे, राष्ट्रीय आय को, या प्रति व्यक्ति आय को, या ये सभी को। ठीक है, यहाँ पे आपको जब औसत आय पूछा है ना, तो औसत आय जो कहते हैं प्रति व्यक्ति आय जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? औसत आय कहते हैं। अगला सवाल बारहवां, कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक रोजगार देता है? इसमें से बताना है कि जो कौन सा जो ऐसा क्षेत्र है जो व्यक्ति जो होते हैं उसको सबसे अधिक रोजगार देने का कार्य करता है। ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र होता है, द्वितीय क्षेत्र होता है, तृतीय या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको जो प्राथमिक क्षेत्र जो होता है सबसे अधिक रोजगार देता है, तो इसका सही जवाब का वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए प्राथमिक क्षेत्र क्यों सबसे अधिक रोजगार देता है? तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है कृषि, और आपको पता है कि भारत की जितनी भी जनसंख्या सबसे अधिक जो कार्य करती है कृषि कार्य करती है, इसीलिए प्राथमिक क्षेत्र जो होता है सबसे अधिक रोजगार देने का कार्य करते हैं। तेरहवां नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची का विषय है? देखिए संघीय सूची का मतलब ये होता है जिस पर केंद्र सरकार अपना नियम बनाता है वह संघीय सूची के अंतर्गत आता है। ऑप्शन है व्यापार होगा, कृषि होगा, रक्षा होगा या शिक्षा होगा। तो देखिए आपका जो संघीय सूची के अंतर्गत जो आता है रक्षा आता है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि संघीय सूची का विषय क्या है? रक्षा है। जबकि ये शिक्षा जो होता है आपका समवर्ती सूची होता है, किसके अंतर्गत रखेंगे इसे? समवर्ती सूची, समवर्ती सूची के अंतर्गत रखेंगे, इसे याद रखिएगा, ठीक है। और कृषि को राज्य सूची, कृषि को क्या याद रखना है? राज्य सूची याद रखना है। राज्य सूची के अंतर्गत कृषि आता है, संघीय सूची के अंतर्गत रक्षा आएगा, और समवर्ती सूची, समवर्ती सूची का मतलब होता है जिस पर राज्य और केंद्र दोनों नियम अपन कानून बनाते हैं, वह समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका? ग वाला सही हो जाएगा, ठीक है। चौदहवां नंबर का देखिए कि विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा कहलाता है, यानी सत्ता का बंटवारा क्या कहलाता है? सामुदायिक सरकार कहेगा कहलाएगा, या गठबंधन सरकार, संघीय सरकार या एकात्मक सरकार कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा क्या कहलाता है, तो उसे कहते हैं सामुदायिक सरकार। इसका क्या कहेंगे? सामुदायिक सरकार। इसका क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रहवां देखिए, निम्न में से संघात्मक शासन कहाँ नहीं है? संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है? तो ऑप्शन है भारत, श्रीलंका, बेल्जियम या संयुक्त राज्य अमेरिका। देखिए संघात्मक शासन को आप डायरेक्ट याद रखिएगा कहाँ पे नहीं है, तो आपका भारत जो होता है यहाँ संघात्मक शासन नहीं है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। सोलह नंबर देखिए, सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ठीक है, असम में है, उड़ीसा में है, पश्चिम बंगाल में या मध्य प्रदेश में। यहाँ पे देखिए सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क है ना, ये पूछ रहा किस राज्य में है, तो सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क जो है पश्चिम बंगाल में है। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा कि कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है।
अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकसित देश है? ठीक है, जो विकसित देश के अंतर्गत आता है इसमें से कौन सा है? ऑप्शन है ब्राजील, भारत, फ्रांस या बांग्लादेश। तो देखिए विकसित देश के अंतर्गत जो आता है आपका अमेरिका आ जाता है, फ्रांस आ जाता है, जापान आ जाता है, ये सब क्या है, एक प्रकार के विकसित देश है। ठीक है, इसका सही जवाब क्या होगा? ग वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके अलावा भारत के बात बारे में याद रखिए, भारत एक विकासशील देश है, विकसित नहीं है, विकासशील यानी विकास की ओर अग्रसर है ना, इसलिए विकासशील देश पूछेगा तो भारत बताते हैं आप, विकसित पूछा है तो फ्रांस है। ठीक है, अब देखिए अठारहवां नंबर का सवाल देखिए, औपचारिक ऋण सबसे अधिक किस वर्ग के लोगों को मिलता है? ठीक है, ऑप्शन देखेंगे, समृद्ध जो परिवार है उसको मिलेगा, गरीब परिवार को मिलेगा, या अमीर परिवार को मिलेगा, या इनमें से किसी को नहीं। देखिए औपचारिक जो ऋण होता है ना, वो आपको जो मिलता है अमीर परिवार के जो लोग होते हैं उसको क्या मिलता है, औपचारिक ऋण मिलता है। जिसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। अगला नंबर देखिए उन्नीस नंबर का क्या है, उन्नीस नंबर का देखिए उन्नीसवां है कि निम्न में से किसको कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहते हैं? प्राथमिक को, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ। तो अभी आपको बताया था ना कृषि किसके अंतर्गत आता है, कृषि आता है आपको प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत, या प्रारंभिक कहिएगा या इसे ही प्राथमिक कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बीसवां नंबर देखिए, एक मार्क, ठीक है, ये बहुत पेपर में पूछता है, एक मार्क, एक मार्क किन वस्तुओं के लिए प्रमाणित चिन्ह है? ऑप्शन उपभोग, उपभोग वस्तु जो होता है उसके लिए, सेवा वस्तु या इलेक्ट्रॉनिक वस्तु या खाद्य वस्तु। तो जो एक मार्क याद रखिएगा किसके लिए होता है, खाद्य वस्तुओं के लिए प्रमाणित एक प्रकार का चिन्ह है। तो इसका घ वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके बीस जो बहुविकल्पी इंपॉर्टेंट सवाल थे सभी कराए हैं। इसके अलावा अब वर्णनात्मक जो प्रश्न है इसमें आप सभी को बताते हैं कैसे कैसे प्रश्न पूछते हैं, आप सभी को किन प्रश्नों को याद रखना है। इसके साथ में आप सभी को बताएं कि मानचित्र वाले सवाल हल कराने वाले हैं ना, तो आपको ये सभी मानचित्र वाले सवाल इस पर भर के पूरा डिटेल में आपको बताने वाले। पहले आपको जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहते हैं आपके पेपर के लिए, सभी प्रश्नों को देख लीजिए, इस पर सभी प्रश्नों को आप पढ़ लीजिएगा। देखिए आपका पहला जो लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होता है जो प्रत्येक चर्चा नंबर का रहेगा। आपका पहला नंबर का जो सवाल है यहाँ पे ध्यान दीजिए आप। देखिए यहाँ पे क्या है कि यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति का क्या योगदान है, यह टोटल चार नंबर का रहेगा। इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अथवा में देखिए, इसमें देखिए आपको लघु उत्तरीय प्रश्न में दो प्रश्न दिया रहेगा, इसमें से एक किया करना रहेगा, आपको एक छोड़ देना रहेगा ना, इसलिए अथवा में रहता है, अथवा में से दो में से जो रहेगा आपको याद उस करना रहेगा। जैसे देखिए अथवा में यदि ये प्रश्न नहीं आएगा तो आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। जैसे खिलाफत आंदोलन क्यों शुरू हुआ, देखिए यहाँ पे दो प्रश्न हुआ ना, दो प्रश्न में से एक प्रश्न आपको करना रहेगा। इसी प्रकार से सभी प्रश्न आपके आगे है, सभी प्रश्नों का आपको बता देते हैं। देखिए इसके बाद आपको जो मानचित्र वाले सवाल है आपको मानचित्र पर भी भर के बताएंगे, पहले इस सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए। दूसरा सवाल क्या है कि स्थानीय सरकारों के महत्व को वर्णन कीजिए, टोटल चार नंबर का रहेगा। ये प्रश्न आ रहा है तो ठीक, नहीं तो आ रहा है तो अथवा में देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है चार नंबर का सामाजिक अंतक कब और कैसे सामाजिक विभाजनों का रूप ले लेता है, तो दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही करना है। अगला देखिए तीसरा नंबर का जो है चार नंबर का रहेगा, भारत में भूमि उपयोग के प्रमुख प्रारूपों की विवेचना करना है, ठीक है, ये प्रश्न आ रहा है, ठीक नहीं तो इसके अलावा संसाधन के नियमों नियोजन की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इस हेतु कोई तीन उपाय बताइए। देखिए चौथा नंबर का है कोपरा पर संक्षिप्त आपको टिप्पणी लिखना है, या ये आ रहा तो ठीक, नहीं तो इसके अलावा अगला प्रश्न देखिए वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, अपने शब्दों में लिखिए, टोटल चार नंबर का। अब देखिए आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में किस प्रकार के प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। फ्रेंड्स एक बार और बता दें कि जितने भी प्रश्न हैं आपके पिछले साल के पेपर में पूछा जा चुका है और यही प्रश्न आपके 2024 के पेपर में आएगा, तो इन सभी प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। जितने प्रश्न बता रहे हैं इसको जरूर आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए अब यहाँ से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आप छः नंबर के प्रश्न स्टार्ट होते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है कि महामंदी का क्या आशय है, ठीक है, इसके मुख्य दो कारण बताइए, इसके दो प्रभाव भी लिखना है। टोटल कितने नंबर का है, छः नंबर का। इसके अलावा देखिए अथवा में भी दिया है, प्रथम विश्व युद्ध के विश्व पर पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए, ठीक है, ये आपको तैयार कर लेना है। इसके अलावा छठवां नंबर का देखिए संघवाद क्या है, भारत की संघात्मक शासन व्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करना है, आपको छह नंबर का रहेगा। अथवा में दिया है नारीवाद का क्या अभिप्राय है, भारत की विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति पर प्रकाश डालिए, इन दोनों में से कोई एक ही करना है। अगला प्रश्न देखिए कि मृदा अपरदन का क्या अभिप्राय है, इस समस्या के समाधान हेतु कोई चार उपाय आपको समझाना है, छह नंबर का अथवा में दिया है। भारत में विभिन्न समुदायों ने किस प्रकार वनों और वन्य जीव संरक्षण और रक्षण में योगदान दिया है, दोनों प्रश्नों में से कोई एक। टोटल कितने नंबर का है, छह नंबर। इसी प्रकार से हम सेम टू सेम जैसे बता रहे हैं, इसी प्रकार के बोर्ड के एग्जाम में पेपर आने वाला है, ठीक है। आठवां नंबर का देखिए विकसित देशों की किन्हीं तीन प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, टोटल छह नंबर का ये प्रश्न आ रहा है, ठीक। इसके अलावा नहीं तो संगठित और असंगठित क्षेत्रों की रोजगार परिस्थितियों की तुलना कीजिए, टोटल छह नंबर का। ये था आपका लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले सभी प्रश्न था। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है मानचित्र के सवाल, जो आपके बोर्ड के एग्जाम में टोटल दस नंबर का आएगा और मानचित्र पे इसको भरना रहता है, ठीक है। अब देखिए जो मानचित्र पे इसको भरना है तो आप मानचित्र में इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे, चलिए आपको बताते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए, जैसे देखिए ये मानचित्र है और ये आपके सामने सवाल है। अब देखिए इसको मानचित्र पर भरना रहेगा तो कैसे भरेंगे, पहले प्रश्न को आप ध्यान से देख लीजिए, इसमें करना क्या है आपको, ठीक है। देखिए यहाँ नौवां नंबर का सवाल स्टार्ट होता है जो मानचित्र का रहेगा, ठीक है। प्रत्येक एक एक नंबर का सवाल, ये ध्यान दीजिएगा।
सवाल में निर्देश दिया है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखा मानचित्र पर इस तरह गोला बना के चिन्ह द्वारा सही दर्शाना है, सही नाम और सही अंकन के लिए आपको इतना नंबर मिलने वाला है। देखिए अ स्टार्ट होता है यहाँ। पहला सवाल आपका क्या है कि वह स्थान जहां सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। तो पहले यही पता होना चाहिए कि सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था। तो यहाँ पे आपको साथ में बताते हैं कहाँ पे हुआ था पहला। तो 1920 में जो सितंबर में हुआ था वो हुआ था आपका कलकत्ता में। ये कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में। और कलकत्ता है कहाँ पे? तो पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या था? कलकत्ता। अब मानचित्र में देखिए इस सवाल को भरेंगे कैसे। अब ये सामने आ गया मानचित्र, और मानचित्र में आपको पता होना चाहिए कलकत्ता कहाँ पे पड़ेगा है ना। तो आपको पहले यही पता होना चाहिए पश्चिम बंगाल कहाँ पे है। तो देखिए ये है आपका बांग्लादेश। बांग्लादेश के यहाँ पे देखेंगे तो ये पश्चिम बंगाल है। पश्चिम बंगाल में इस तरह क्या कीजिएगा, खींचिएगा। और देखिए नाइन का कौन सा प्रश्न है, क वाला है ना, और क में ये पहला नंबर मतलब अ है, और इसका आंसर क्या है आपका, ये भी लिखना है साथ में, क्या लिखना है, कलकत्ता। बस सिर्फ कलकत्ता लिखिएगा जो आंसर होगा। इस पर इस प्रकार से भरेंगे तो आपको टोटल इस पर एक नंबर तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। एग्जामिनर देखेगा और नाम लिखे हैं, सही से प्रश्न नंबर डाले हैं, तुरंत एक नंबर मिल जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं, इसमें कौन सा मानचित्र वाला सवाल पूछा है, चलिए देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगला नंबर का सवाल देखिए, देखिए यहाँ पे दूसरा बी वाला कौन सा है, वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ, या नील वाली खेती वाले करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था आपका चंपारण में। कहाँ पे हुआ था? चंपारण में। और चंपारण है कहाँ पे, ये भी साथ में आप याद रखिएगा बिहार में, तभी तो भर पाएंगे मानचित्र। तो चंपारण में हुआ था। अब देखिए चंपारण भरना है यानी कि बिहार। देखिए ये पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बगल में है आपका बिहार। बिहार में आप यहाँ पे हो जाएगा आपका चंपारण, और इस तरह खींचिएगा। नाइन का कौन सा है, नौवां नंबर है, और नौवां का ये है ब वाला प्रश्न, ठीक है। ब में नौवां का है ब, मतलब नौवां का क है, और क में कौन सा है, ब है ना। पूरा प्रश्न सही से डालिएगा। और यहाँ पे क्या भरेंगे आप, चंपारण, चंपारण, इस तरह भर देंगे, पूरा एक नंबर इस पर भी मिल जाएगा। अब देखिए चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं, ठीक है। ध्यान से देखते रहिए सिर्फ, और इन प्रश्नों को आप तैयार भी कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का क्या है प्रश्न, स वाला देखिए कि वह स्थान जहां चौरी चौरा कांड हुआ था। तो ये बहुत फेमस कांड हुआ था, आपको पता है सभी को। चौरी चौरा जो कांड हुआ था आपको कहाँ पे हुआ था? गोरखपुर में। कहाँ पे? गोरखपुर में। और देखिए गोरखपुर कहाँ पड़ता है, तो आपको सभी को पता है कि यूपी में, उत्तर प्रदेश में पड़ता है। अब देखिए इस प्रश्न को भरेंगे कैसे। देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, मानचित्र में देखिए आपको भरना है। यहाँ पे देखिए ये आपका उत्तर प्रदेश यहाँ पे लीजिए, और नाइन का अ है, नाइन का अ है, अ में आपका कौन सा है, स वाला है ना, और यहाँ पर क्या भरेंगे, गोरखपुर, गोरखपुर। ठीक, इसमें भी आपको इस प्रकार भरते हैं तो एक नंबर तुरंत मिलेगा। देखिए अगला सवाल क्या है आपका कि वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो आप सभी को पता है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पे हुआ था। देखिए इसका हो जाए अमृतसर, कहाँ पे, अमृतसर। अब आप सभी को पता होगा अमृतसर कहाँ पे है, तो पंजाब में है। देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, ऊपर ये जम्मू कश्मीर पड़ता है, जम्मू कश्मीर से नीचे आएंगे तो ये आपको पड़ता है पंजाब। अब पंजाब में अमृतसर बना तो ऐसे खींचिएगा, और देखिए नाइन का कौन सा है, अ है, अ में और कौन सा है, सब भर दिए, द वाला है, कौन सा है, द। और यहाँ पे लिख लीजिए क्या लिखना है, अमृतसर, क्या लिखेंगे, अमृतसर। ठीक, ऐसे भरना है। अब चलिए अगले नंबर के देखते हैं। देखिए यह है वह स्थान जहां दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। यहाँ ध्यान दीजिएगा दिसंबर का है, और इसके पिछले वाला प्रश्न में था सितंबर, तो यहाँ दिसंबर है। दिसंबर जो 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था, नागपुर में। कहाँ पे हुआ था, नागपुर में। अब देखिए नागपुर पड़ता कहाँ पे है, तो नागपुर आप सभी को पता है कि महाराष्ट्र में पड़ता है। अब देखिए ये मानचित्र है, ये आपका महाराष्ट्र है, तो नागपुर देखिए लगभग में यहाँ पड़ता है, तो ऐसे खींचिएगा। और नाइन का कौन सा है, अ है, नाइन का, और ये प्रश्न था यह, और यहाँ पे भरिएगा नागपुर। जैसे भर रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आपको भरना है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे टोटल कितने प्रश्न, पांच प्रश्न हुए हैं। ये टोटल कितने नंबर के, टोटल एक एक नंबर थे, और जिस प्रकार से भरे इस प्रकार से भरेंगे तो टोटल आपको पाँच नंबर मिल जाएगा, एक नंबर भी इस पर कटता नहीं है ना। अब देखिए आपके सामने क्या है कि ये आपका अ वाला प्रश्न हल हो गया। अब नाइन का ख देखते हैं। ये भी क्या है कि निर्देश, पहले निर्देश देखिए इसको पढ़ लिया कीजिए ना कि निर्देश में क्या है कि दिए गए भारत के रेखा मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। ये भी आप एक एक नंबर का है। पहला सवाल है कि भाखड़ा नांगल बांध को किसके द्वारा, इस गोले चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो आप देखिए भाखड़ा नांगल बांध को आपको दिखाना है तो किस प्रकार से दिखाएंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए आपका भाखड़ा नांगल बांध कहाँ पे है, तो देखिए ये मानचित्र है। भाखड़ा नांगल बांध जो पड़ता है आपका हिमाचल प्रदेश में पड़ता है ना। देखिए ये आपका जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर से थोड़ा सा इधर देखेंगे तो ये है आपका हिमाचल प्रदेश, और हिमाचल प्रदेश में क्या भरना है आपको, देखिए इस तरह लिखिएगा। और ये नाइन का कौन सा है, ख है, ख में आपका कौन सा है, अ प्रश्न है ना, मतलब देखिए पहले देख लीजिए कौन सा है, अ है ना, यहाँ पे अ भरिएगा। अ भरने के साथ में आप देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे भर लीजिएगा क्या, भाखड़ा नांगल बांध, क्या भरेंगे, भाखड़ा नांगल बांध, इस प्रकार से लिख दीजिएगा। जो प्रश्न है उसी लिखना रहेगा बस। आप स्थान का नाम सही से भरिएगा कहाँ पे है। अब देखिए अगला नंबर का क्या है आपका देखिए भारत में गेहूं के सबसे बड़े उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा, तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि भारत में गेहूं सबसे ज़्यादा कहाँ पे उत्पादन होता है। तो सबसे ज़्यादा उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है। तो उत्तर प्रदेश देखिए है कहाँ पे, तो ये है आपका उत्तर प्रदेश। यहाँ पे आपको भरना है, तो इस प्रकार से बनाए, जो चिन्ह बनाए इसी के द्वारा दिखाना है। और यहाँ पे नाइन का ख है, ख में कौन सा है, ब होगा ना, प। और यहाँ पे लिख लीजिएगा गेहूँ का उत्पादक, गेहूँ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, सबसे बड़ा उत्पादक राज्य। और यहाँ पे लिखना चाहे तो आप यूपी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, यूपी यानी उत्तर प्रदेश लिख सकते हैं साथ में, ठीक है। इस प्रकार से आपको करना है। अगला सवाल देखिए, भारत में चावल के सबसे बड़े उत्पादक राज्य को इस चिन्ह द्वारा दिखाना है, ठीक है। तो अब भारत में चावल सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है तो आपको पता होना चाहिए। तो भारत में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन होता है पश्चिम बंगाल में। तो अभी आपको बताएंगे पश्चिम बंगाल है कहाँ पे। देखिए यह है आपका बांग्लादेश, बांग्लादेश के बगल में यह है पश्चिम बंगाल। और चिन्ह कौन सा बनाना, देखिए इस प्रकार से आयत बना के इसमें इस प्रकार से खींचना है। और देखिए यहाँ पे लिख लीजिए नाइन का ख है, ख में कौन सा प्रश्न है, ये स वाला है, ठीक है। यहाँ पर चावल का बड़ा उत्पादक राज्य लिख लीजिए, चावल का बड़ा उत्पादक राज्य, उत्पादक राज्य, ठीक है। नाम लिखना चाहे तो लिख सकते हैं पश्चिम बंगाल, याद रहेगा तो लिख दीजिएगा पश्चिम बंगाल, ठीक है, ठीक है। तो ये आपको इस प्रकार से भरना है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है आपका कि भारत में सबसे अधिक चाय का उत्पादन कहाँ पे होता है। तो चाय का उत्पादन कहाँ पे सबसे अधिक होता है, तो ये होता है आपका असम में, ठीक है। अब देखिए आप मानचित्र देखिए, अब असम है कहाँ पे, तो देखिए ये बांग्लादेश है और बांग्लादेश के ये वाला जो भाग बना है ना, ये वाला, ये है आपका असम। तो असम में देखिए किसके द्वारा दिखाना है, त्रिभुज के द्वारा दिखाना है ना, तो त्रिभुज के द्वारा दिखाना है तो ये त्रिभुज इसमें बनाना पड़ेगा। चलिए यहाँ पे बनाते हैं त्रिभुज, ये त्रिभुज बनाएगा इस प्रकार से और इसको इस प्रकार से घेर लीजिएगा और यहाँ पे इसको तीर के द्वारा दिखा दीजिएगा। नाइन का ख है, द, द वाला ऑप्शन है चावल का, चावल का चाय उत्पादक राज्य, चाय उत्पादक राज्य यहाँ भर लीजिए, चाय उत्पादक राज्य। और नाम पता है तो लिख लीजिए असम, असम भर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका कि लाल मिट्टी क्षेत्र इस त्रिभुज, उल्टा त्रिभुज के द्वारा चिन्ह द्वारा दिखाना है। तब ये है कहाँ पे, तो लाल मिट्टी आपका जो पाया जाता है मध्य प्रदेश में। देखिए ये आपका मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में कहीं भी इसी प्रकार से मध्य प्रदेश में बना लीजिएगा और इसको तीर द्वारा ऐसे खींच के दिखा लीजिएगा। नाइन का कौन सा है ये, नाइन का ख और यह वाला होगा, ठीक है, लास्ट है ना ये होगा। इसमें क्या दिखाएं, लाल मिट्टी, क्या बताएंगे, लाल मिट्टी दिखा देंगे। और राज्य का नाम लिख रहा होगा तो लिख दीजिएगा क्या, मध्य प्रदेश। क्या लिखेंगे, मध्य प्रदेश, ठीक है, तो देखिए जैसे मानचित्र भरे हैं इसी प्रकार से मानचित्र को आपको स्वच्छ, साफ सुथरा और डिटेल में लिखना, लिख दीजिएगा इस प्रकार से। यदि जैसे बताएं इस प्रकार से यदि आप लिखते हैं तो इस पूरे के पूरे नंबर मिल जाएगा। और टोटल दस नंबर का रहता है। यदि साफ सुथरा भरेंगे तो एक नंबर भी एग्जामिनर नहीं काटता, वो देखेगा, नंबर दे के आगे बढ़ जाता है। ठीक है, तो जैसे बताएं इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आपको सभी मानचित्र वाले सवाल हुआ और सामाजिक विज्ञान के जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल थे सभी सवाल आपको बता दिए हैं। इन सभी सवालों को आप जरूर तैयार करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। और जिसका भी हाफ ईयरली का पेपर चल रहा है, वो अर्धवार्षिक पेपर देने जा रहा है, तो वह स्टूडेंट भी इस पेपर का संपूर्ण हल करके बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी नई वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।